हेलो गाइस वेलकम बैक टूबर अनादर गेम प्ली वीडियो तो गाइस आज हम लोगे कैसे वल्ड में जाने वाले हैं जिसमें हमें नॉर्मल स्ट्रक्चर्स की बजाए ओपी स्ट्रक्चर्स मिलेंगे तो गाइस सबसे पहले वोट तोड लेते हैं और अब जल्दी से एक वोडन पिकेक्स बना लेते हैं और इसी के साथ हमारी वोडन पिकेक्स बन गई है तो गाइस अब जल्दी से स्टोन माइन करते हैं और इसी के साथ हमारे सारे स्टोन के टूल्स बन गई है तो guys अब जल्दी से एक structure नोड़ते है guys हमें रास्ते में यहाँ पर कुछ iron blocks मिले है अगर यह कुछ structure होता है तो फिर मेरे को इसका नाम तो नहीं बता लेकिन अगर मेरे को इसका नाम मिल जाएगा तो फिर मैं वीडियो में डाल दूँगा guys अब यह iron blocks माइन करके अपने लिए एक iron का armor बना लेते है और इसी के साथ हमारा iron armor बन गया है तो finally इतनी देर बाद हमें एक structure मिल गया है तो इस पिलेजर आउट पोस्ट में जाने से पहले एक shield बना लेते है और guys इन्होंने crossbow मारना start कर दिया है और इसी के साथ यह मर गया है guys इन्से लेंडने से बढ़िया है कि हम लोग जल्दी से ऊपर चलकर chest loot लेते है ओ भाई हमें इसमें तो पूरा diamond का armor ही मिल गया guys मैंने आसे सारा सामान ले लिया है और आप कोई दूसरा structure ढूणते है guys हमें एक desert temple मिल गया है guys इस chest में भी हमें diamond का armor ही मिला है जो कि हमारे पास पहले से ही है और इस chest में हमें तीन तीन totem of undang मिल गये guys हमें एक साथ कितने सारे enchanted apple मिल गये भाई फैंको ये bread bread अब तो हम लोग enchanted apple को normal food किता रखा सकते है guys अब यहां से netherite का block भी ले ले लेते है तो guys हमें एक lava pool मिल गया है guys नether में जाने से पहले अपना armor netherite का बना लेते है और इसी के साथ हमारा netherite armor बन गया है तो guys अब एक nether portal बनाते है और इसी के साथ हम लोग nether में पहुँच गए है guys यहां से gold block ले ले लेते हैं जिससे हम लोग piglin से end double trade कर सकते है guys अब blaze rod लेने के लिए एक nether fortress जूणते है तो guys हमें nether fortress मिल गया है guys यह nether fortress पुरा netherite block से बना हुआ है guys हमें एक blaze spawner मिल गया है और अब जल्दी से blaze rod collect करना start करते है तो finally हमारे पास 10 blaze rod हो गई है guys हम लोग crimson forest में आ गई है और अब piglin से end double trade कर लेते है तो guys इतनी देर बाद हमें इसने end double दे दी है और अब जल्दी से over world में चलते है guys यहाँ पर रात हो रही है तो फिर जल्दी से सो कर सुबा कर लेते है और अब आये फेंडर बना लेते है तो guys अब हमें इस direction में जाना है और इसी के साथ हमें portal room मिल गया है तो अब जल्दी से spawner तोड़ देते है और इसी के साथ हम लोग end पर पहुच गए है guys अब यहाँ पर build करके इस tower के उपर चलते है और इसी के साथ पहला end castle तूट गया है और अब बो end hero की मदद से बागी के end castle भी तोड़ देते है guys dragon नीचे आ रहा है और अब इसको मानना start करते है और इसी के साथ ender dragon मर गया है guys अगर आप लोग को यह वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को एक like जरू से करते है और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत बूलना तब तक के लिए बाइबाइबाइ थैंक्यू सो मच फर वाचिंग